शोल्डर का जो भुज रहता है, ये भुज में दो हड्डी का समूह है। एक आर्म का ह्यूमरस हड्डी रहता है, दूसरा स्कैपुला का हड्डी रहता है। ये दोनों चीज़ यहाँ बॉल एंड जॉइंट जैसा काम करते रहता। सो शोल्डर में क्यों दर्द आता? बहुत सारे कारण दर्द आता। मार लगने से भी आ सकता, सेप्सिस होने से भी आ सकता, टीबी बीमारी से भी आ सकता, नहीं तो उसके अंदर जो है फ्रोजन शोल्डर के वजह से, शुगर के वजह से भी आ सकता, नहीं तो पेरियार्थराइटिस बोल के आ सकता, नहीं तो उसके जो सुप्रास्पाइनेटस टेंडिनस जो है वो इन्फ्लेमेशन भी आ सकता, फ्रैक्चर होने से भी आ सकता, और आर्थराइटिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस के वजह से भी दर्द आ सकता, और उसके अंदर जो लिगामेंट्स रहते हैं उसके इंजरीज के वजह से भी दर्द आ सकता। तो अपन जब भी ऐसे दर्द आए तो एक्सरे, सीटी, एमआरआई जैसा करके खून का टेस्ट करके कंफर्म करने के बाद जो दवाई, whether it's a surgical treatment नहीं तो नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट, दवाई के साथ अपन शोल्डर इमोबिलाइजर बोल के पट्टी रहता, ये पट्टी देने से, शोल्डर रेस्ट देने से अंदर जो प्रक्रिया है, जो इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन प्रक्रिया है, वो कम होने का चांसेस रहता। उसके वजह से shoulder pain relief आके जल्दी रिकवरी होने का चांसेस रहता। सो, जो बेल्ट सपोर्ट रहता, जो बेल्ट सपोर्ट देता, उसके वजह से अपने को अंदर जो है प्रक्रिया, मतलब दर्द नहीं बढ़ने देता और वो इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन बढ़ने नहीं देता, ताकि जल्दी रिकवरी होने के लिए, वापस आने के लिए और जल्दी कम होने के लिए ये बेल्ट हेल्प करता। इसके वजह से अपने को जो अंदर जो इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन कम होने के चांसेस रहता। तो बेल्ट्स के साथ अपन सही सलामत दवाई देना और ज़रूरत पड़े तो ऑपरेशन कर, ज़रूरत है तो ऑपरेशन की करने की ज़रूरत पड़े तो वो हिसाब से देखना पड़ता। मतलब जो डायग्नोसिस से जो कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट चाहिए, नहीं तो सर्जिकल ट्रीटमेंट चाहिए, वो हिसाब से काम करना पड़ता। और वो चीज़ होने के बाद उसको बेल्ट से सपोर्ट देने से दर्द भी कम होता, सूजन भी कम होता, उसके वजह से आदमी जल्दी रिकवरी होने का चांसेस भी रहता।
Hit TV app all the success for their launch. Please download the app.
Download the Hit TV app now.
Please download the app now. Please download the app now.
Please download the app now.
Download the app now.